कास्टीजम कोलंबिया यूनिवेसिटी और LSE से PhD के अलावा, महों का ये लड़का ब्रिटिन के highly exclusive क्लब, Grays Inn से Barrister भी बना। दोस्तों, भीमराओं अंबेटकर की कहानी सिर्फ इसलिए fascinating नहीं है, क्यूंकि उन्होंने अपने दौर के सभी विद्वानों से ज्यादा ज्यान अर्जित किया, बल्कि इसलिए भी है क्यूंकि अंबेटकर ने ये सब एक लंबे संखर्ष से हासल किया, उनका जन्म महार कम्य एक ऐसी कम्यूनिटी जिसकी गिनिती हिंदू सोशल सिस्टम की एक कुरूप व्यवस्था की तहट untouchables या अचूतों में होती थी, व्यवस्था का नाम जाती व्यवस्था या कास्ट सिस्टम, जी हाँ, हमारे सम्विधान निर्माता भीम राव अंबेटकर एक ऐसी व्यव करोडों लोगों का भविश्य जन्म से ही तै करने की ठानली थी, अमबेटकर की कहानी इसलिए प्रेरणा दायक है, क्यूंकि जाती व्यवस्था में जिन कम्यूनिटीज को अचूत डिक्लेयर किया गया, उन्हें ज्यान अर्जित करने की इजाजत नहीं थी, डॉक्टर बा बॉतम धर्म सूत्र में तो शुद्र द्वारा वेदाज को सुनने या रिसाइट करने पर कान में पिघला हुआ सीसा डालने या जीब काटने जैसे एक्स्ट्रीम प्रिस्क्रिप्शन भी थे, ऐसी एक्स्ट्रीम व्यवस्था से लड़ते हुए अमबेट करने न सिर्फ ख पिछडों को एजुकेट करने और जाती व्यवस्था को जड़ से उखाडने के लिए लंबा संघर्ष भी किया। अपने इसी संघर्ष के चलते वो लाखों, करोडों, उत्पीडित समाज के लोगों के लिए भीम रावंबेट कर से बाबसाहिबंबेट कर बने। आज की हमारी कहानी उसी व्यवस्था की है जिसके खिलाफ संघर्ष में बाबसाहिब ने अपना पूरा जीवन लगा दिया। वो व्यवस्था जिसने करोडों, दलितों और वंचितों को आज भी अपने बंधन में जकड रखा है। आज के वीडियो में हम जातिवाद का पोस्ट मॉटम करते हुए उसकी जड़ों तक जाएंगे और जानेंगे कि कैसे जिस व्यवस्था को दशकों पहले खत्म हो जाना चाहिए था, वो आजादी के 75 साल बाद भी हमारे समाज में किसी ना किसी रूप में मौजूद है। साथ में जातिवाद के evolution पर नज़र डालते हुए हम ये भी देखेंगे कि वो कौन से factors थे जिन्होंने कास्टीजम और untouchability को challenge करते हुए हिंदू social system में बदलाव किये। चलिए शुरुआत करते हैं caste system की definition और origin से. Origin of Wern and caste system दोस्तों, जाती व्यवस्था के बारे में rough idea तो सबको है, लेकिन ये जितनी आसान लगती है, उतनी है नहीं. और इसी लिए इसका एक scientific analysis ज़रूरी है. जाती व्यवस्था को कई बार Rig Vedic Times की Wern व्यवस्था से भी confuse किया जाता है. In theory, caste system, Wern model के साथ interlinked है. लेकिन इन reality उससे कहीं ज्यादा complex और अलग. खैर, Wern model एक broad outline है, जिससे हम caste system को roughly समझ सकते हैं. Wern Hindu society को चार orders में divide करता है, जिसमें traditional priests और scholars यानि ब्रहमन हायरार्की में सबसे उपर रखे गए, फिर warrior group यानि क्षत्रिय, उसके बाद merchants और traders यानि वैश्य, और सबसे आखिर में peasant, laborers और हायर वर्नास के servants या फिर शूद्र. पहले तीन कास्ट को द्विजा यानि twice born कहते हैं, जो वैदिक ritual उपनायाना के बाद secret threat पहनते हैं, लेकिन शूद्राज को या allowed नहीं था. ओरिजन की बात करें तो 1500 से 1000 BCE के बीच, Rig Vedic Society में वर्न की शुरुआ थुई, और तब इसका मतलब रंग या कलर था. इसका इस्तिमाल सबसे पहले आरिय और दासा के बीच comparison के लिए हुआ. आरिय उन्हीं कहा जाता था जो लगभग 1800 BC के आसपास Central Asia से इंडिया में आये, और दासा वो थे जो इंडियन सब कॉंटिनेंट के original inhabitants थे. खैर तब वर्न डिविजिन्स कास्ट जैसे rigid नहीं थे. धर्मशास्त्राज आईडिली वर्नाज को prescribed occupation में रहने की हिदायत देते थे, लेकिन crisis में occupation change allowed था, पर mainly Brahmins को. खैर, कास्ट का origin later Vedic age यानी 1600 BCE के बीच हुआ, जब वर्न rules जैसे occupational rules rigid होने लगे. वर्न लाजली कर्म पर आधारित था, लेकिन कास्ट में occupation hereditary हुआ, और ये वर्न को कास्ट से अलग करता है. धर्म सूत्राज के हिसाब से, inter-varn marriages या फिर वर्न समकरा से जातियों का जन्म हुआ, पर इस theory की scientific validity कम है. इनिशली कास्ट में untouchability नाम का social evil भी नहीं था, जबकि कास्ट hierarchy हमेशा से थी. अस्प्रिश्य या untouchable word का पहला literary evidence 1st और 3rd century AD में विश्नु धर्म शास्तर में मिलता है. अन्टचबिलिटी के origin की ये timeline बी आरम बेटकर के assessment से भी match करती है. Early 5th century में जब Chinese traveler Fayan इंडिया आए, तो वो भी untouchability के widespread existence की बात करते हैं. ये वो दौर था जब untouchability rigid और exploitative होने लगा था. खैर चलिए, अब वर्न और जाती के अंतर को detail में देखते हैं. वर्न वर्सिस जाती दोस्तों, वर्न और जाती में कई अंतर हैं. जाती को ही English में caste कहा जाता है. पहला difference तो ये है कि वर्न केवल 4 हैं, लेकिन जातियां uncountable. कास्ट में एक 5th group भी है, जिसे अवर्न, अतिशूद्र या untouchables कहा गया. दूसरा ये कि वर्न में 4 groups का status fixed है, लेकिन caste में ऐसा नहीं है. इसलिए अगर एक ग्रूप इतिहास में political power गेन कर लेता था, तो वो क्षत्रिया स्टेटिस क्लेम करने लगता है. यही वज़ा है कि मौरिया वंश के रूलर्स के caste origins को लेकर कई debates और discussions हैं. डिमोक्रिसी के चलते आज कई जगहों में ज्यादा population वाले कास्ट उपर के वर्ना से ज्यादा well-off और powerful हैं, जिन्हे sociologists dominant caste कहते हैं. इसके अलाबा, वर्न कई range of occupations prescribe करता है, जबकि जाती एक specific occupation से connected है. For example, वर्न विवस्था ये नहीं बताती कि कौन ironsmith होगा या कौन carpenter या कौन goldsmith. ये detailed division केवल caste में है और इसलिए multiple occupations करने वाले caste एक ही वर्न में हो सकते हैं. इसके अलाबा, वर्नाज में occupation, endogamy और commensality के rules में less rigidity है than caste. खेर, caste system समाज की हर activity को regulate करने की कोशिश में occupation से लेकर किसके हाथ से पानी लेना है, सब prescribe करता है. इतना deeply लोगों को control करने की कोशिश शायद ही किसी social system में हुई और इसी लिए caste unique है. यही rigid rules जाती व्यवस्था के दामन या exploitations का कारण भी हैं. तो चलिए समझते हैं जाती के essential features को. Features of caste system दोस्तों, caste का सबसे पहला फीचर है Closed Membership. यानि एक ब्राहमन हमेशा ब्राहमन ही रहेगा और एक शूद्र हमेशा शूद्र. शूद्र कितनी भी education या wealth कमाले, caste system में status improvement impossible है. अगला feature है Endogamy. मेंबर्शिप की exclusivity के लिए inter-cast marriage prohibited है. अगला feature है differential punishments. यानि punishments के rules हर caste के लिए अलग है. For example, अमबेट कर कहते हैं कि अगर शूद्र upper caste woman के साथ adultery करता है, तो मनों उसे मृत्यू दंड प्रिस्क्राइब करते हैं. लेकिन ये बाकी caste पर applicable नहीं है. अगला feature, rigid division of labor और hierarchy in occupation. Occupation बर्थ से decide होता है और occupations में भी higher status और lower status होता है. जैसे sweeping को higher caste's polluting मानते थे. Eating practice को लेकर भी rules थे. For example, Brahmins के लिए non-vegetarianism generally prohibited है और untouchables के हाथ से पानी लेना upper caste के लिए prohibited है. Sociologists कहते हैं कि सदियों की practice से caste एक indoctrinated ideology बनकर Indian society में घुच गया, जिसने caste को आज तक जिन्दा रखा है. इसी ideology के चलते हर caste अपनी exclusivity maintain करती रही और system पर believe करती रही. बावजूद इसके कि कुछ caste को इससे फाइदा हुआ और कुछ के लिए ये जानलेवा थाबित हुआ. कास्ट के maintenance में कई informal bodies जैसे कास्ट पंचायत्स भी involved रही, जो कुछ societies में इतने violent हैं कि rule breakers को death sentence ही दे देते हैं. खेर, अब बात करेंगे कास्टीजम के सबसे खतरनाक पहलू untouchability की. दोस्तों, untouchables को early times में चंडालाज जैसे नाम से जाना जाता था, जो fifth group यानि अवर्न का part थे. अंबेट कर उन्हें depressed classes या दलित और गांधी इन्हें हरिजन्स बोलते थे. administrative convenience के लिए Government of India Act 1935 से इन्हें scheduled caste का दर्जा मिला. Constitution ने scheduled caste को enlist करने की power President of India को दी है. इस list में West Bengal के बागड़ी और राजबंसी, महराष्ट के महार, आंध्रा के माला और मड़ी का एटसेटरा आते हैं. stigma और dehumanization की बाद करें, तो इसका एक example यही है कि SCs के caste titles को ही कई बार slur की तरह यूज़ किया जाता था, जिसे SCST Act ने अपराध declare कर दिया. इसके अलावा, उन्हें कई बार dogs और crows से भी equate किया गया. अपस्तंब धर्मशास्त्र के हिसाब से, अगर कोई higher caste चांडाल से contact में आए, बात करे या देखे भी, तो उसे immediately नहा कर, ब्राहमन से बात करके और sun, moon और stars को देखकर खुद को purify करना चाहिए. Modern times में भी ये चलता रहा. Sociologists घूरे बताते हैं कि तमिल नाडू में शानार कास्त को ब्राहमन से 24 कदम और केरला में तीयंस को ब्राहमन से 36 कदम दूर रहने की हिदायत थी. ये सिर्फ कुछ examples हैं. असल में देश की 16 प्रतिशत population के खिलाफ ऐसे dehumanizing rituals और acts की list लंबी है. दलितों के साथ residential discrimination भी हुआ और उन्हें गाउं से बाहर poor और unhygienic conditions में settle किया गया. कई जगहों में मंदिरों में entry पर ban लगा कर उन्हें भगवान से भी दूर रखा गया. और तो और untouchables की परचाई भी polluting मानी गई और upper caste villages में उनकी entry पूरी तरह ban रही. हायर कास्ट्स द्वारा पहने जाने वाले अभूशन और कपड़ों पर भी exclusive control था. जेफरी कहते हैं कि केरला की इडवा women को body के अपर parts में कपड़े रखना allowed नहीं था. कास्ट rules के violators को extreme punishments मिलती जो outcasting, violence, killing, lynching, etc. के रूप में थी. ये आज भी खत्म नहीं हुआ है. 2016 में गुजरात के उना में कुछ दलितों के खिलाफ violence की video recordings इसी casteist mentality का result है. segregation के बावजूद, SECs Indian society के integral component थे. क्यूंकि उनके बिना social life और upper caste land owners की luxury sustain नहीं हो सकती थी. खेर, जाती और untouchability ने मिलकर भारत में merit को destroy किया, जिसने growth, development और innovation को नुकसान पहुँचाया. इस बटवारे ने Indians को invaders के खिलाफ एक जुट होने से भी रोगा, जिसका फाइदा अंग्रेजों ने भी उठाया. अब चलते हैं British rule के समय जाती में हुए बदलाव की और. Colonialism and caste system दोस्तों, 18th और 19th century में जब western ideas और modern institutions इंडिया में penetrate हुए, तो caste system ने massive challenges face किये और चीज़ें बदली. British Raj ने Assis को नए avenues दिये जो उनके लिए caste से बाहर निकलने का पहला मौका था. इन नए avenues में economic opportunities, access to education, westernization और politicization जैसे factors थे. Colonialism के साथ भारत में entry हुई railways और industries की, और Bombay, Calcutta, Madras जैसे शहर expand हुए. इन cities में नए jobs की demand बढ़ी, factories में workers, शहरों की देखरेक के लिए manual laborers, drains, roads, buildings के constructions, etc. के लिए workers की जरूरत थी, और शहर, caste के division of labor को challenge करने लगे. villages में upper caste land owners के दमन से तंग आचुके oppressed castes, प्रगती की उमीद में शहरों में गए और नई jobs में शामिल हुए. को लोनियलिजम ने modern institutions की मदद से भी कई caste groups की conditions को improve किया. For example, British army में महार community को जगह मिली. तमिलनाडू के नादर्स पहले toddy tapping में थे, जिसे polluting माना जाता था. लेकिन British rule में कई नादर्स, toddy trade में गुसे और middlemen और money lenders बनकर उन्होंने अपना social status change किया. Equality पर based modern legal system ने भी caste को challenge किया, जिसका इस्तेमाल lower caste leaders ने बढ़ चड़ कर किया. लेकिन situation complex थी. एक तरफ oppressed caste के लिए शहर उम्मीद लेकर आया, लेकिन वहाँ भी उन्हें ऐसे ही jobs मिले जिन्हें लेकर stigma बरकर आ रहा. इसलिए economic opportunities बढ़ ही लेकिन status improvement सिर्फ कुछ ही का हुआ. कुछ schedule casts जो cottage industries, weaving और tanning में थे, वो तो Manchester की cheap machine made clothes के चलते बरबाद हो गये. खैर modern education के चलते कई social reformers ने caste और छुआ छूद के खिलाफ लोगों को जागरत किया और oppressed caste को educate किया. इस education के चलते ही social reform movements का उदय हुआ, जिसे हम आगे देखेंगे. Social reforms और anti-caste struggle दोस्तों भारत में caste पर सबसे पहले attacks, religious reform से हुए, जो ancient times तक trace किये जाते हैं. बुधिजम और जैनिजम से लेकर हिंदूइजम के भक्ती movement तक सबने equality को प्रीच किया. संत रामनुज से लेकर निंबार कचार्य, चैतन्या महाप्रभू, कबीर इत्यादी का रोल इसमें immense रहा है, पर caste system को सबसे बड़ा जटका 19th century में लगा. फ्रेंच revolution हो चुका था, और liberty, equality और fraternity के ideas पूरे विश्व में प्रचलित हो रहे थे. इंडियन्स भी इससे अचूते नहीं थे. कई इंडियन leaders और scholars modern ideas से प्रेरणा लेकर untouchability और child marriage जैसे social evils पर attack करने लगे. अर्ली reformers में ब्रह्मो शमाज के राजा राम मोहन रोय और महराष्ट में प्रार्थना समाज और परमहंस मंडली एटसेटरा important थे. अर्ली leaders largely अपर कास्ट से थे, लेकिन second half of the 19th century तक modern education non-brahmins तक पहुँची और तब उन्होंने anti-caste movements को lead किया. अर्ली 19th century में Central India में सतनामी movement के तहट गुरू घासी दास ने leather workers और 1860 में बेंगौल में हरी दास ठागुर ने मटुआ सेक्ट के तहट चंडाला cultivators के upliftment पर काम किया. लेट 19th century में केरला में एडवाज कास्ट के श्री नारायन गुरू भी कास्ट के खिलाव जंग छेड़ चुके थे, जहां उन्होंने one caste, one religion, one god for human kind का नारा दिया. इन सभी ने lower caste को caste oppression के खिलाव बोलने का self-confidence दिया. Oppressed caste leaders में सबसे ज्यादा influential और vocal शायद जोती राओ फूले थे. उन्होंने ब्राह्मन्स के dominance को challenge करने के लिए उन्हें outsider डिकलेर कर दिया और oppressed caste को इंडिया का original inhabitant बताया. फूले ने कहा कि इंडिया के बाहर से आए upper caste ने इंडिया के original लोगों को oppressed कर अपना दबदबा कायम किया है. और इसलिए अगर upper caste equality को नहीं मानते तो भारत की धर्ती पर उनका कोई अधिकार नहीं है. फूले ने अपनी किताब गुलाम गिरी में oppressed caste की तुलना American slavery से की और जातिवाद के खिलाफ सत्य शोधक समाज की स्थापना की. फूले का importance इसलिए भी है क्यूंकि वो बीसवी सदी के कुछ महान anti-cast leaders जैसे अंबेडकर और पेरियार के प्रिर्णा स्रोत भी थे. 1925 में South India में पेरियार ने caste के खिलाफ self-respect movement लौँच किया. इसके तहट पेरियार ने inter-cast marriage और बिना ब्रहमन priest के marriages को normalize कर South India में ब्रहमन monopoly को कमजोर किया. इसके अलावा South में temple entry movement भी powerful हुआ, जो 19th century में अरुवी पुरम movement और बीसवी सदी के वाइकॉम सत्यागरह और गुरु वयूर सत्यागरह के रूप में दिखा. आंद्रे बेत्ते के मुताबिक anti-cast movement में political struggle की शिरुवात सबसे पहले 1916 में तमिल नाडू में justice party से हुई, जिसने civil services में ब्रहमन monopoly को counter करने के लिए reservation इंट्रिट्यूज किया. नैशनल लेवल पर महत्मा गांधी ने 1932 में हरिजन सेवक संग की स्थापना कर untouchability को attack किया और दलित upliftment पर जोड दिया. इसी दौर में अंबेटकर का भी rise हुआ, लेकिन गांधी और अंबेटकर के बीच disputes थे. अंबेटकर कास्ट के complete eradication की बात करते थे, लेकिन गांधी का focus सिर्फ untouchability पर था. अंबेटकर चाहते थे कि दलित्स को separate electorate में ले, ताकि दलित्स खुद अपनी आवाज political platforms में उठा सके. लेकिन गांधी को लगता था कि ये हिंदूस को divide करेगा. इसलिए जब 1932 में British Prime Minister Ramsey MacDonald ने दलितों के separate electorate की बात की, तो गांधी फास्ट पर बैठ गए. कॉम्प्रमाइज के तहट पूना पैक्ट साइन हुआ और separate electorate की जगह reservation आया, जो आज भी जारी है. अब समझते हैं इंडिपेंडेंडेंस की बाद के caste system को. कास्ट एंड कास्टीजम इन पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया. दोस्तों, आजाद भारत ने policy of protective discrimination अड़ाप्ट किया, ताकि एतिहासिक अन्याय सहने वाले समाज को substantive न्याय मिले. सम्विधान निर्माता जानते थे कि एक unequal society में formal equality, inequality को और बढ़ावा देगी. यानि कि भले ही सम्विधान ने competitive exams के लिए हर कास्ट को equal opportunity दे दी हो. लेकिन real sense में equality तब तक नहीं होगी, जब तक उस competition में बैठने वालों का socio-economic condition सिमिलर न हो. हजारों सालों से oppression जहल रही जाती के लोगों को अगर privileged high caste के लोगों के साथ exam में बिठा दिया जाए, तो ये true sense में equal competition नहीं है. इसके अलाबा, खुद भी जाती व्यवस्था को जहल चुका एक oppressed caste ने था, oppressed caste के हिसाब से better decision ले सके, इसके लिए politics में भी representation ज़रूरी था. इसलिए SEs के लिए legislature, government jobs और education institutions में reservation की व्यवस्था हुई. 15% central services में और 14% parliament में. Untouchability का abolition हुआ, और SEs को public places जैसे shops, hotels, wells, tanks, bathing huts, roads, etc. में free entry मिली. Five year plans में भी एक specific component बना, जो इन communities के welfare पर special ध्यान देता था. Political struggle को continue रखने के लिए, बाबा साहिब Ambedkar के बेटे यश्वंत Ambedkar और N. Sivaraj के नित्रित्व में Republican Party of India को 1957 में बनाया गया. इसका main purpose, SE sub-casts को unite कर political power gain करना था. लेकिन internal differences के चलते party split हुई और RBI के disillusion leaders ने 1970s में दलित Panthers बना कर political movement को expand किया. North India में दलित लीडर कांशी राम का उदय हुआ, जिन्होंने बहुजन्स यानि दलित्स और बाकी के backward cast को unite किया. उन्होंने 1984 में बहुजन समाजवादी party का formation कर, scheduled caste politics को नया आकार दिया. कास्ट politics में एक important turn 1980s और 1990s में आया, जब मंडल कमिशन ने other backward classes के लिए 27% reservation की बात की. OBCs middle cast के वो groups हैं, जो forward cast के dominance के चलते backward रहे. मंडल ने भारती ये राजनीती को हमेशा के लिए बदल कर रग दिया. क्यूकि मंडल movement से जण में कई backward cast नेताओं ने 1990s में UP और बिहार से Indian National Congress की monopoly को destroy कर दिया. 1990s के बाद लगभग 24 साल तक इनके बिना national government बन पाना किसी party के लिए मुम्किन नहीं था. sociologists कहते हैं कि बहले ही जाती व्यवस्था पिछले 200 सालों में कमजोर हुई, लेकिन caste as an identity democratic politics के चलते strengthen हुई है, जिसका असर caste-based voting behavior में दिखता है. कुछ sociologists ये भी कहते हैं कि बहले ही दलित और backward caste movements ने oppressed cast को empower किया, लेकिन जातिवादी ideology पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है. शायद यही वज़य है कि आई दिन हम दलितों के खिलाफ violence, honor killings, etc. की खबरें सुनते हैं, और NCRB की report caste-based violence में rise की ओर इशारा करती है. उना violence से लेकर हाथरस rape case तक, caste-based oppression चरचा में रहें. युनिवर्सिटीज में भी untouchability, modified forms में दिखती है. 2016 में हैदरबाद युनिवर्सिटी में रोहित वेमिला के suicide ने institutionalized casteism पर debate शुरू किये. इंटर-caste marriage जैसी practices आज भी taboo हैं. अर्बन centers में भी casteism खत्म नहीं हुआ है. manuals cavenging पर 2013 में लगे ban के बावजूद, आज भी news reports manuals cavenging के existence की बात करती हैं. SEs 16% population के बावजूद किवल 9% agricultural land-own करते हैं, जबकि 22% forward casts लगभग 41% land-own करते हैं. प्राइविट सेक्टर एक ऐसी opportunity बन के आया था, जिनसे उम्मीद थी कि वो recruitments, caste biases की जगए merit के बेस पर करेंगे. लेकिन Indian Institute of Dalit Studies के खालिद खान कहते हैं, कि corporate के networking और referencing के चलते, वहां भी oppressed cast काफी कम हैं. Economist सुखदेव थोराट कहते हैं, कि private sector में एक college educated lower caste job applicant, higher caste के comparison में far less successful हैं. दोस्तों, ये facts बताते हैं, कि पिछले 200 सालों में caste system change तो हुआ, लेकिन उसके remnants आज भी हैं. यानि, casteism के खिलाफ लड़ाई खत्म नहीं हुई है. एक बहतर समाज की संकल्पना को साकार करने के लिए, जरूरी है कि ये outdated व्यवस्था जल्द से जल्द eradicate हो, ताकि हम inclusive growth, innovation और development की तरफ बढ़ें, जहां सब equality of opportunity और अपने अधिकारों को real sense में enjoy कर सकें.